नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, Q&A सेसन के 29 एपिसोड में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपका दोस्त दिख्यवर्मा, दोस्तों इस Q&A सेसन में मैं आपके दोरा पूछे गए दो सवालों का जबाब दूँगा, अगर आपको भी हमसे कुछ पूछना है, तो इस वीडिय सेलरी कितनी होती है, दोस्तों मुझे बताइए कि जो इंडिया में, M.C.A करके जॉब करता है, उसकी एवरेज, एनुवल, सेलरी कितनी होती है, स्टार्टिंग होता है, तीन साड़े तीन लाख से, और बारा, चौदा लाख तक जाता है, मालनो 15 लाख, 15 लाख लास्ट है, स्टार्टिंग में, मालनो कि मैं नया हूँ, मुझे एक्स्पिरियंस नहीं है, तो मेरे को कितना मिलेगा, मेरे को मिलेगा, yearly बात करूँ, क्योंकि इसका package आता है, M.C.A करने के बाद जॉब करोगे, तो इसका annual package आपको मिलता है, तो स्टार्टिंग में, 4 लाख, 4 लाख, 4 15 लाख है, लिकिन USA में, average salary, जो national average salary है, वह यहाँ पर, आप देखें, 51,118 dollar, 51,118 dollar है, USA में, वही national average salary, अगर हमें इसको, इंडियन रूपीज में convert करो, अगर इंडियन रूपीज में convert किया जाए, तो देखें, क्या निकल करता है, 51,118 है न, अगर आप, dollar से, रूपे में convert करोगे, इंडियन रूपीज में, तो आपको यहाँ पर निकल कर किया आता है, 42,10,758, अब सोचे कि, इंडिया में, starting में मिलता है, 4-5 लाख, और अगर बहुत, आपके पास experience है, बहुत ज़्यादा experience है, तो फिर 8 लाख, 10 लाख, 12 लाख, आपको, 12 लाख मिला करके, 42 लाख वहाँ पर मिलता है, एक साल में, तो क्यों ना लोग USA में job कर, इसलिए, USA में ज़्यादा Indian लोग देखेंगे, reason यही है, ठीक है, अगला सवाल हमारे पास क्या आत है, वो देखिए, अगला सवाल है, which company is best for MCA Fraser, अगर मैं MCA कर चुका हूँ, और मुझे उत सकते हो, Amazon में जा सकते हो, Dell में, IBM में, HCL में यह सारे company है, PTM में, Infosys में, और Tata Communications में, Microsoft में, ICICI Bank में, TCS में, Intel में, यह सभी जगह आप जा सकते हो, तो यह था हमारा आज का जवाब, अगर आपको भी हमसे कुछ पुछना है, तो इस वीडियो कमेंट बक्स में, आप कमेंट कर सकते हो, तैंक यू